हेलो, नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, मैं हूं चंद्रिका प्रसाद। इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे दोस्तों यूपी टीजीटी के लिए हिस्ट्री का प्रैक्टिस सेट। यह वीडियो दोस्तों यूपी टीजीटी के साथ साथ UP PGT, LT grade, GIC lecturer, NBS, KVS और यूपीएससी की परीक्षा के लिए समान रूप से उपयोगी है। इस प्रैक्टिस सेट में कुल बासठ क्वेश्चन शामिल हैं। यह practice set UP TGT social science 2021 के प्रश्नपत्र की तरह है। इसके प्रश्नों की प्रकृति 2021 में पूछे गए प्रश्नों की प्रकृति पर आधारित है। इसके सारे प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए। यह वीडियो आपकी तैयारी में और आपकी सफलता में सहायक सिद्ध होगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाएं, इमीडिएटली वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारा चैनल यूट्यूब के उन बेस्ट चैनलों में से एक है जो केवल UP TGT Social Science की तैयारी कराता है। दोस्तों, इस प्रैक्टिस सेट का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, ताम्रपाषाण काल में वृत्ताकार गर्त गृहों की प्राप्ति निम्नलिखित किस स्थल से हुई है? ऑप्शन में दिया है नौदा टोली, अहाड़, हड़प्पा और इनाम गांव। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, इनाम गांव। प्राचीन ताम्रपाषाण काल में चूल्हे और वृत्ताकार गर्त गृहों की खोज पश्चिमी महाराष्ट्र के इनाम गांव में की गई है। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में किस नवपाषाणिक स्थल को सर्वप्रथम सूचित किया गया था? ऑप्शन में दिया है कुलडिहवा, चिराद, गुफकराल और लिंगसुगुर। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, लिंगसुगुर। मेडो टेलर द्वारा अठारह सौ बयासी में भारत में प्राचीनतम नवपाषाणिक स्थल के रूप में लिंगसुगुर को सूचित किया गया था। आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, तैत्तिरीय संहिता में उल्लिखित कुरीद शब्द निम्नलिखित में से किसके लिए प्रयोग किया गया है? ऑप्शन में दिया है ऋण, लौह, ताम्र और यज्ञ। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, ऋण। तैत्तिरीय संहिता में ऋण के लिए कुशीद शब्द का प्रयोग और शतपथ ब्राह्मण में उधार लेने के लिए कुशीदिन शब्द का प्रयोग किया गया है। तैत्तिरीय ब्राह्मण से तीन ऋणों और पांच महायज्ञों का विवरण प्राप्त होता है। तैत्तिरीय उपनिषद में सदैव सत्य बोलो, बहुत अन्न उपजाओ और अतिथि देव भव आदि वाक्यों का वर्णन किया गया है। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन वैदिक देवता नहीं है? ऑप्शन में दिया है विष्णु, कृष्ण, राम और ब्रह्मा। तो इसका सही उत्तर क्या है? आप लोग कमेंट करके बताएंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, सैंधव सभ्यता से संबंधित सर्वाधिक पुरास्थल किस नदी के तट पर विद्यमान है? ऑप्शन में दिया है सिंधु, सतलज, घग्गर और हिंडन। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, घग्गर। इसी को ही सरस्वती नदी कहा जाता था। सैंधव सभ्यता से संबंधित अभी तक लगभग 1400 पुरास्थलों का पता लगाया जा चुका है, जिसमें से केवल 40 बस्तियां सिंधु और उसकी सहायक नदियों के क्षेत्र में पाए गए हैं, जबकि 1100 बस्तियां सिंधु और गंगा के बीच में स्थित सरस्वती नदी के तट पर पाए गए हैं। इस प्रकार स्पष्ट है कि हड़प्पा सभ्यता का मुख्य क्षेत्र सिंधु घाटी नहीं बल्कि सरस्वती और उसकी सहायक नदियों का क्षेत्र रहा है। तो आप इसको याद रखेंगे, सैंधव सभ्यता से संबंधित सबसे अधिक पुरास्थल घग्गर नदी के आसपास पाए गए हैं। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सिंधु संस्कृति से संबंधित स्थल मांडा किस नदी के किनारे स्थित है? ऑप्शन में दिया है रावी नदी, सतलज नदी, सिंधु नदी और चिनाब नदी। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, चिनाब नदी। जम्मू के अखनूर तहसील में चिनाब नदी के दाएं तट पर मांडा स्थित है, जो कि सिंधु सभ्यता का सबसे उत्तरी स्थल है। इसकी खोज उन्नीस सौ बयासी में जेपी जोशी ने की थी। यहाँ से प्राक हड़प्पा और उत्तर हड़प्पा काल के साक्ष्य पाए गए हैं। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, पक्की मिट्टी के बने हल का प्रतिरूप प्राप्त हुआ है, यानी कि हल का टेराकोटा कहाँ से प्राप्त हुआ है? ऑप्शन में दिया है बनवाली से, कालीबंगा से, राखी गढ़ी से और रंगपुर से। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला, बनवाली से। हरियाणा के फतेहाबाद जिले में स्थित सरस्वती नदी के किनारे बनवाली स्थित है। इसकी खोज उन्नीस सौ चौहत्तर में आर एस बिष्ट ने किया था। यहाँ से पक्की मिट्टी के हल के बने एक प्रतिरूप यानी कि हल का टेराकोटा प्राप्त हुआ है। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, पद्मावती कथा का रचनाकार कौन था? ऑप्शन में दिया है मुल्ला दाऊद, दामोदर कवि, कुतुबन और मलिक मोहम्मद जायसी। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, दामोदर कवि। पद्मावत की रचना मलिक मोहम्मद जायसी ने की है और पद्मावती कथा की रचना दामोदर कवि ने की है।
पद्मावती कथा की भाषा राजस्थानी हिंदी है। इसमें छंद, चौपाई के अतिरिक्त दोहा, सोरठा आदि का प्रयोग किया गया है। तो आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस ग्रंथ में अवतारवाद की चर्चा की गई है? किस ग्रंथ में अवतारवाद की चर्चा की गई है? ऑप्शन में दिया है ऐतरेय ब्राह्मण में, कौशिकी उपनिषद में, मनुस्मृति में और भगवत गीता में। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option number D, Bhagavad Gita में। मौलिक रूप में श्रीमद् भागवत गीता संस्कृत भाषा में लिखी गई है। यह प्राचीन धार्मिक ग्रंथ महाभारत का एक अंग है। अवतारवाद से संबंधित विस्तृत चर्चा इस ग्रंथ में की गई है। भगवत गीता में श्री कृष्ण ने अर्जुन को उपदेश देते हुए कहा है, यदा यदा हि धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत अभ्युत्थानम धर्मस्य तदात्मनं सृजम्यहम्। अर्थात हे अर्जुन, जब जब धर्म की हानि और अधर्म की वृद्धि होती है तब तब मैं अवतार लेता हूँ। तो इस प्रकार दोस्तों इनमें से भगवत गीता में अवतार की चर्चा की गई है। फिर अगला क्वेश्चन है, वाजसनेय निम्नलिखित में से किस वेद से संबंधित है? ऑप्शन में दिया है ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, यजुर्वेद। यजुर्वेद के दोस्तों दो भाग हैं, शुक्ल यजुर्वेद और कृष्ण यजुर्वेद। इनमें से शुक्ल यजुर्वेद को वाजसनेय संहिता के नाम से जाना जाता है, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, महायान शाखा का साहित्य किस भाषा में लिखा गया है? ऑप्शन में दिया है देवनागरी में, प्राकृत में, संस्कृत में या तमिल में। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, संस्कृत में। ईसा पूर्व पहली शताब्दी में वैशाली में बौद्ध संगीत हुई थी, जिसमें पश्चिमी और पूर्वी बौद्ध पृथक हो गए। पूर्वी शाखा का नाम ही आगे चलकर महायान पड़ा। भक्ति और पूजा की भावना के कारण इसकी ओर लोग आकृष्ट हुए। नागार्जुन, अश्वघोष और अंगस महायान मत के कुछ प्रमुख विचारक हैं। महायान शाखा का संपूर्ण साहित्य संस्कृत में लिखा गया है, तो आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, महायान संप्रदाय की स्थापना का श्रेय किसे दिया जाता है? ऑप्शन में दिया है अशोक, नागार्जुन, आनंद और बुद्ध। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों option number B, Nagarjuna. Nagarjuna को महायान संप्रदाय की स्थापना का श्रेय दिया जाता है। महायान संप्रदाय में परोपकार और सेवा पर जोर दिया जाता है। इसका मुख्य उद्देश्य संपूर्ण मानव जाति का कल्याण करना है। महायान का मतलब होता है उत्कृष्ट मार्ग। तो आप इसको याद रखेंगे, महायान संप्रदाय की स्थापना का श्रेय दिया जाता है नागार्जुन को। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, महासांघिक स्कूल का उदय कहाँ हुआ था? ऑप्शन में दिया है वैशाली, बोधगया, सारनाथ और राजगृह। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला, वैशाली। द्वितीय बौद्ध संगीत के समय भिक्षु संघ दो संप्रदायों में बंट गया। परंपरागत विनय में आस्था रखने वालों का संप्रदाय स्थविर और परिवर्तन के साथ विनय को स्वीकार करने वालों का संप्रदाय महासांघिक के नाम से जाना जाता है। महासांघिक स्कूल का उदय वैशाली वर्तमान बिहार में हुआ था। तो आप इसको याद रखेंगे, ऑप्शन नंबर पहला इसका सही है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन बौद्ध धर्म का प्रथम महान राजकीय संरक्षक था? ऑप्शन में दिया है अशोक, अजातशत्रु, उदयन और कनिष्क। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर पहला अशोक। अशोक के शासनकाल में बौद्ध धर्म को राजकीय संरक्षण प्राप्त हुआ। अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने साम्राज्य की पूरी शक्ति और पूरे साधनों को लगा दिया था। उसके अथक परिश्रम के परिणाम स्वरूप यह धर्म भारतीय सीमाओं का अतिक्रमण करके पश्चिमी एशिया और श्रीलंका तक फैल गया। अशोक के समय में ही तृतीय बौद्ध संगीत पाटलिपुत्र में हुई थी, जिसकी समाप्ति के बाद विभिन्न दिशाओं में धर्म प्रचारक भेजे गए थे। तो आप इसको याद रखेंगे, इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यूनानी प्रभाव पाया जाता है इनमें से किसमें? ऑप्शन में दिया है गुप्त कला में, मौर्य कला में, गंधार कला में और मथुरा कला में। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, गंधार कला में। यूनानी कला के प्रभाव से पश्चिमोत्तर भारत में गंधार शैली का उदय हुआ। यूनानी कला में मनुष्य के सौंदर्य और बोध को प्रधानता मिलती है। अतः गांधार शैली की मूर्तियों में आध्यात्मिकता और भावनात्मकता का अभाव पाया जाता है। गंधार शैली के मूर्ति निर्माण में काले स्लेटी पत्थरों का उपयोग किया जाता है। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मौर्य शासक ने आजीवक संप्रदाय को संरक्षण दिया था? ऑप्शन में दिया है चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, दशरथ और कुणाल। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, बिंदुसार।
मौर्य शासक बिंदुसार, जिसको अमित्रघात भी कहा जाता है, इसने आजीवक संप्रदाय को संरक्षण दिया था। दिव्यावदान नामक ग्रंथ से यह जानकारी प्राप्त होती है कि उसके दरबार में आजीवक संप्रदाय का एक ज्योतिषी निवास करता था। अशोक ने बिहार में स्थित बराबर की पहाड़ी में अपने राज्याभिषेक के बारहवें और उन्नीसवें वर्ष में क्रमशः दो गुफाओं, सुदामा गुफा और कर्ण चौपड़ गुफा, आजीवक संप्रदाय को दान दिया था। तो इसको भी आप जानते रहिए। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मौर्य शासक आजीवक मत का समर्थक था? ऑप्शन में दिया है चंद्रगुप्त मौर्य, संप्रति, दशरथ और जालौक। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, दशरथ। मौर्य शासक दशरथ दोस्तों आजीवक मत का समर्थक था। दशरथ ने नागार्जुनी पहाड़ी में आजीवक संप्रदाय के लिए तीन गुफाओं का निर्माण करवाया था, जिसमें शामिल हैं लोमर्ष गुफा, गोपी गुफा और बटधिका बहियक गुफा। इन गुहा लेखों की भाषा प्राकृत है और इसकी लिपि ब्राह्मी है, तो आप इसको याद रखेंगे। मौर्य शासक दशरथ आजीवक मत का समर्थक था। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मंदसौर प्रशस्ति की रचना किसने की थी? ऑप्शन में दिया है हर्षेण, वीरसेन, बाणभट्ट और वत्स भट्टी। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, वत्स भट्टी। मंदसौर दोस्तों प्राचीन मालवा में स्थित था। इसका एक नाम दसपुर भी मिलता है, दसपुर। यहाँ से प्राप्त कुमार गुप्त के लेख में विक्रम संवत पाँच सौ उनतीस की तिथि दी गई है। इसकी रचना वत्स भट्ट ने की है। यह लेख प्रशस्त के रूप में है। मंदसौर प्रशस्त में सूर्य मंदिर के निर्माण का भी उल्लेख किया गया है, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त सम्राट कौन था? महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम गुप्त सम्राट कौन था? ऑप्शन में दिया है श्रीगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, चंद्रगुप्त प्रथम। चंद्रगुप्त प्रथम दोस्तों गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक था। अपनी महत्ता सूचित करने के लिए उसने अपने पूर्वजों के विपरीत महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस स्रोत में मिहिरकुल की एक शैतान के अवतार के रूप में पहचान की गई है? ऑप्शन में दिया है तिब्बतन, चीनी, कश्मीरी और संस्कृत। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी चीनी। चीनी स्रोतों में। चीनी स्रोतों में मिहिरकुल की पहचान एक शैतान के अवतार के रूप में की गई है। मिहिरकुल बहुत ही क्रूर और अत्याचारी शासक था। चीनी यात्री शुंगयुंग और ह्वेनसांग ने मिहिरकुल को शैतानिक शासक बताते हुए बौद्ध धर्म का विरोधी बताया है। लेकिन ग्वालियर से प्राप्त एक लेख में मिहिरकुल को पराक्रमी और पृथ्वी का स्वामी कहा गया है। इसको भी आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अवसपाय दृश्य निम्नलिखित में से किसकी कला में चित्रित पाए गए हैं? ऑप्शन में दिया है भरहुत, बोधगया, मथुरा और सारनाथ। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number C Mathura. Mathura कला में दोस्तों आवस पाए दृश्य चित्रित पाए गए हैं। 1836 में मथुरा कला की मूर्ति के प्रथम दर्शन और उसकी पहचान की गई। वर्तमान में यह कलकत्ता संग्रहालय में रखा है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, चीनी लोग भारत को किस नाम से पुकारते थे? ऑप्शन में दिया है चिंगतू, चिनलिन, इनतू या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी इनतू। भारत को चीनी लोग इनतू के नाम से पुकारते थे। इसका वर्णन चीनी यात्री ह्वेनसांग और फाहियान ने अपने यात्रा वृत्तांत में किया है। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, हल किसकी प्रतिमा का विशिष्ट लक्षण है? ऑप्शन में दिया है बलराम, कृष्ण, सूर्य और त्रिविक्रम। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर पहला बलराम। बलराम की प्रतिमा का विशिष्ट लक्षण है हल। कृष्ण और बलराम की चक्र और हल के साथ कश्मीर के सिलास से कुषाणकालीन प्रतिमा पाई गई है। मथुरा के जुनसुरी गांव से बलराम की शुंगयुगीन प्राचीन प्रतिमा प्राप्त हुई है। बलराम का अन्य नाम हलधर और मुसलिन है। ये कृषि के देवता थे, कृषि से संबंधित देवता थे बलराम। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, अलाउद्दीन खिलजी की विजयों को तिथि क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। इसमें दिया है रणथंभौर, गुजरात, चित्तौड़ और तेलंगाना। इसमें सबसे पहले रहेगा दोस्तों गुजरात। अलाउद्दीन खिलजी ने गुजरात विजय प्राप्त की थी बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में, बारह सौ निन्यानवे में, और तेरह सौ एक में रणथंभौर पर विजय प्राप्त की थी। तेरह सौ एक में रणथंभौर जीता था अलाउद्दीन खिलजी ने। चित्तौड़ को जीता था तेरह सौ तीन में और तेलंगाना को जीता था तेरह सौ नौ में।
तो दूसरा, पहला, तीसरा और चौथा, ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर पच्चीस, वह कौन सा प्रथम राज्य था जिसके विरुद्ध अलाउद्दीन खिलजी ने हमले की शुरुआत की? ऑप्शन में दिया है मेवाड़, रणथंभौर, दिल्ली और बंगाल। तो इसका सही उत्तर क्या है? इसका सही उत्तर है दोस्तों इनमें से रणथंभौर। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। तेरह सौ एक में अलाउद्दीन खिलजी ने रणथंभौर पर अभियान किया था। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित मंगोल शासकों पर विचार करें। इसमें दिया है चिंगिज खान, मोंगके खान, कुबलाई खान। फिर आगे लिखा है कौन सा विकल्प उनके सही कालक्रमिक क्रम का प्रतिनिधित्व करता है। इसमें दोस्तों चिंगिज खान लिखा है, चिंगिज खान ही चंगेज खान है। चंगेज खान के द्वारा मंगोल साम्राज्य की स्थापना मध्य एशिया में की गई थी। खान मूलतः मंगोलियाई उपाधि थी जिसे मंगोल शासक धारण करते थे। महत्वपूर्ण मंगोल शासक क्रम से इस प्रकार हैं। पहला है चिंगिज खां या चंगेज खान, उसके बाद ओगताई खान, उसके बाद गोयुक खान, उसके बाद मोंगके खान और अंत में कुबलाई खान। तो इसमें दोस्तों जो दिया है यह एक सीक्वेंस से दिया है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा। पहला, दूसरा, तीसरा, ये सभी एक क्रम से हैं, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु किस अभियान के समय हुई थी? ऑप्शन में दिया है वारंगल, थट्टा, तेलंगाना और कांगड़ा। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है थट्टा। थट्टा अभियान के समय में मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हुई थी। सिंध को ही थट्टा कहा गया है। मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु पर बदायूनी ने लिखा है कि सुल्तान को उसकी प्रजा से और प्रजा को सुल्तान से मुक्ति मिल गई। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, फिरोज तुगलक ने किसकी स्मृति चिरस्थायी बनाए रखने के लिए जौनपुर नगर की स्थापना की थी? ऑप्शन में दिया है गयासुद्दीन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक और गयासुद्दीन तुगलक। तो इसका सही उत्तर क्या है? आप जानते ही हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है मोहम्मद बिन तुगलक। फिरोज तुगलक ने अपने चचेरे भाई जौना खां, जिसका नाम था मोहम्मद तुगलक, पूर्व सुल्तान रह चुका था, उसकी याद में जौनपुर की स्थापना इसने तेरह सौ उनसठ ईस्वी में की थी। आप इसको याद रखेंगे।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सर्व कर किस पर लागू होता था? ऑप्शन में दिया है गैर मुसलमानों पर, विदेशी व्यापार पर, औद्योगिक विकास पर और जल आपूर्ति बनाए रखने पर। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है जल आपूर्ति बनाए रखने पर। फिरोज शाह तुगलक ने खेती की सिंचाई के लिए नहरें खुदवाई थी। उसने हक ए सर्व नामक एक कर लगाया था, तो वही है यह सर्व कर, जल आपूर्ति बनाए रखने के लिए। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, दारुल हरब क्या था? ऑप्शन में दिया है हिंदू राज्य क्षेत्र, मुस्लिम राज्य क्षेत्र, अरब राज्य क्षेत्र और तुर्क राज्य क्षेत्र। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर पहला इसका सही उत्तर है हिंदू राज्य क्षेत्र। दारुल हर्ब को गैर इस्लामिक देश माना जाता है। भारत में मुस्लिम शासनकाल में हिंदू राज्य क्षेत्र को दारुल हर्ब कहा जाता था, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, मृत्यु के उपरांत कुतुबुद्दीन ऐबक को कहाँ दफनाया गया था? ऑप्शन में दिया है रावलपिंडी में, इस्लामाबाद में, लाहौर में और दिल्ली में। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है लाहौर में। कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी लाहौर थी। 1210 ईस्वी में चौगान यानी कि पोलो खेलते समय घोड़े से गिरकर इसकी मृत्यु हो गई थी। इसको लाहौर में ही वहीं पर दफनाया गया है, तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, किन स्मृतिकारों ने विधवा पुनर्विवाह को कानूनी मान्यता दी थी? ऑप्शन में दिया है मनु और याज्ञवल्क्य, नारद और पराशर, कात्यायन और पराशर, नारद और मनु। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है नारद और पराशर। नारद और पराशर, नारद और पराशर ने दोस्तों विधवा पुनर्विवाह को कानूनी मान्यता दी थी। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, निम्नलिखित में से किसने चार प्रमुख वर्णों के स्तर, व्यवसाय, दायित्वों, कर्तव्यों और विशेषाधिकारों में स्पष्ट रूप से भेद किया है? ऑप्शन में दिया है मनुस्मृति, धर्मसूत्र, ज्ञानवल्क्य स्मृति और ललित विस्तार। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर है धर्मसूत्र। धर्मसूत्र में दोस्तों चार वर्णों के स्तर, व्यवसाय, दायित्व, कर्तव्यों और विशेषाधिकारों में स्पष्ट रूप से भेद किया गया है। इसमें सामाजिक नियमों का उल्लेख मिलता है जो भारतीय विधि के प्रारंभिक स्रोत हैं। सूत्रों में गौतम धर्म का सूत्र सर्वाधिक प्राचीन माना जाता है। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम अकबर से गुजरात में व्यापार करने का फरमान प्राप्त किया था? ऑप्शन में दिया है Ralph Finch, sir Thomas Roe, Thomas Edward और जॉन मेंडन हॉल। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है John Mendenhall. John Mendenhall नामक ब्रिटिश यात्री थल मार्ग से भारत में मुगल सम्राट अकबर के शासनकाल में आया था। इसने ही सर्वप्रथम अकबर से गुजरात में व्यापार करने के लिए फरमान प्राप्त किया था। इसके बाद थॉमस एलवर्थ के अधीन सूरत में व्यापारिक कोठी की स्थापना की गई थी। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मुगल साम्राज्य के पतन के लिए उत्तरदायी कारण नहीं था? ऑप्शन में दिया है विदेशी आक्रमण, कृषक असंतोष, कमजोर उत्तराधिकारी और प्राकृतिक आपदाएं। इनमें से कौन मुगल साम्राज्य के पतन के लिए उत्तरदायी कारण नहीं है? तो प्राकृतिक आपदाएं दोस्तों मुगल साम्राज्य के पतन के लिए उत्तरदायी कारक नहीं है। विदेशी आक्रमण, कृषक असंतोष और कमजोर उत्तराधिकारी मुगल साम्राज्य के पतन के लिए उत्तरदायी हैं। आप इनको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सूची एक का मिलान सूची दो से कराना है। इसमें लिखा है कि मुगल साम्राज्य के दौरान समाज के संदर्भ में सूची एक और सूची दो के साथ सही रूप से मेल खाने वाले विकल्प का चयन करें। सूची एक में दिया है तबीब, बक्काल, कुलकर्णी और इजारदार। तो इनमें से दोस्तों पहले दिया है तबीब। तबीब होता था दोस्तों चिकित्सा चिकित्सक, पहले का हो जाएगा तीसरा। बक्काल था दोस्तों अन्य धान्य व्यापारी, तो बी का हो जाएगा चौथा। कुलकर्णी था दोस्तों ग्राम लेखाकार, तो सी का हो जाएगा पहला। और इजारदार था सार्वजनिक राजस्व के किसी मद का किसान, तो डी का हो जाएगा दूसरा। इसका सुमेलन आप इस प्रकार से कर सकते हैं। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, जहांगीर के दरबार में निम्नलिखित चित्रकारों में से कौन प्राकृतिक विषयों के चित्रण के लिए प्रसिद्ध था? ऑप्शन में दिया है बिशन दास, अब्दुल हसन, उस्ताद मंसूर और आगा रजा। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है उस्ताद मंसूर। उस्ताद मंसूर दोस्तों प्राकृतिक विषयों पर चित्रण के लिए प्रसिद्ध था। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मुगल बादशाह द्वारा नहीं लिखी गई है? इसमें दिया है तुजुक ए बाबरी, हुमायूं नामा, तुजुक ए जहांगीरी और रक्तात ए आलमगीरी। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है हुमायूं नामा। हुमायूं नामा दोस्तों हुमायूं की बहन गुलबदन बेगम ने फारसी भाषा में लिखा है।
मुगल बादशाह ने नहीं लिखा है। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, मुगल वंश की निम्नलिखित में से किस इमारत की डिजाइन और वास्तुकला से उस्ताद ईसा संबंधित हैं? ऑप्शन में दिया है ताजमहल, बुलंद दरवाज़ा, लाल किला और एतमादुद्दौला का मकबरा। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर पहला है इसका सही उत्तर है। उस्ताद ईसा खां दोस्तों ताजमहल के प्रमुख वास्तुकार थे। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध इतिहासकार सुजान राय किसके शासनकाल में था? ऑप्शन में दिया है जहांगीर, शाहजहां, दारा शिकोह और औरंगजेब। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है औरंगजेब। प्रसिद्ध इतिहासकार सुजान राय खत्री औरंगजेब के शासनकाल में थे। इन्होंने खुलासतुल तवारीख नामक पुस्तक की रचना की है। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में प्रथम औद्योगिक हड़ताल कब और कहाँ पर की गई थी? तो यह की गई थी दोस्तों 1874 में बम्बई कपड़ा मिल में। ऑप्शन नंबर पहला ही इसका सही उत्तर है। भारत में सर्वप्रथम हड़ताल 1874 ईस्वी में बम्बई की टेक्सटाइल मिल में की गई थी। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन दोस्तों, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बॉम्बे की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष हुई थी? तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है 1804 में। 1804 में सर जेम्स मैकिनतोषो ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बॉम्बे की स्थापना की थी। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, इलाहाबाद प्रयाग में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? तो आप जानते ही हैं मौलवी लियाकत अली ने किया था। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति की प्रकृति और स्वरूप पर अधिक तर्कसंगत ढंग से प्रकाश डालता है? तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है दोस्तों, यह एक राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए लड़ा गया युद्ध था। आप इसको याद रखेंगे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की प्रकृति को लेकर विद्वानों में मतभेद है, लेकिन अधिकांश इतिहासकार यह मानते हैं कि यह राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए लड़ा गया एक युद्ध था। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लोकायत दर्शन का प्रवर्तक किसे माना जाता है? लोकायत दर्शन का प्रवर्तक किसे माना जाता है? ऑप्शन में दिया है चारवाक, वासवराज, विज्जल और चन्नवासन। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर पहला इसका सही उत्तर है चारवाक।
मानव जीवन का सबसे प्राचीन दर्शन चार्वाक का दर्शन है, जिसको लोकायत दर्शन के नाम से जाना जाता है। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन वराह मिहिर के विषय में असत्य है? इसमें दिया है वराह मिहिर उज्जैनी के निवासी थे। दूसरा है उन्होंने दशमलव पद्धति की खोज की। तीसरा है उनके पिता आदित्य दास थे। और चौथा है उन्होंने लघु जातक ग्रंथ की रचना की है। इनमें से कौन सा कथन असत्य है? तो ऑप्शन नंबर बी दोस्तों असत्य है। दशमलव पद्धति की खोज आर्यभट्ट ने किया था, ना कि वराह मिहिर ने। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हिंदू धर्म के दर्शन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? ऑप्शन में दिया है सांख्य कपिल मुनि, योग पतंजलि, न्याय जैमिनी और वेदांत बादरायण। तो न्याय दोस्तों गौतम का दर्शन है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही नहीं है। न्याय दर्शन के प्रणेता दोस्तों गौतम थे, इन्हें अक्षपाद भी कहा जाता था। आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, मिलिंद पन्हों का लेखक कौन था? तो आप जानते ही हैं नागसेन हैं मिलिंद पन्हों के लेखक। मिलिंद पन्हों के लेखक दोस्तों नागसेन हैं। इसके अंतर्गत राजा मिलिंद यानी कि मिनांडर और बौद्ध भिक्षु नागसेन के मध्य संवाद का उल्लेख किया गया है। यह एक पाली ग्रंथ है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कलचुरियों की राजधानी कहाँ थी? तो कलचुरियों की राजधानी दोस्तों त्रिपुरी में। ऑप्शन नंबर पहला ही इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, कामाख्या मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो आप जानते ही हैं असम में है यह। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नेति प्रकरण ग्रंथ किसके उपदेशों से संबंधित है? तो यह संबंधित है दोस्तों महात्मा बुद्ध के उपदेशों से। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। नेति प्रकरण दोस्तों एक बौद्ध साहित्य है, इसमें चिकित्सा से संबंधित विषयों का वर्णन किया गया है, चिकित्सा संबंधी है यह। फिर अगला क्वेश्चन है, शंकराचार्य ने निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत दिया था? तो शंकराचार्य ने दिया था दोस्तों अद्वैत वेदांत। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। शंकराचार्य का जन्म दोस्तों आठवीं शताब्दी में केरल में हुआ था। इनके समय में बौद्धों और जैनियों के प्रभाव से हिंदुत्व तो समाप्त हो रहा था। इसी को रोकने के लिए इन्होंने वेदांत पर जोर दिया। तो आप इसको याद रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, कोल्लम संवत का प्रारंभ किस दार्शनिक के सुधारों के समय से माना जाता है? तो यह माना जाता है दोस्तों शंकराचार्य के सुधारों से। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। केरल के केरल के मालाबार तट से 825 ईस्वी में शंकराचार्य ने अपने सुधारों की शुरुआत की थी। इन्हीं सुधारों के समय कोल्लम संवत की शुरुआत मानी जाती है। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, शंकराचार्य ने कहाँ पर चार पीठों की स्थापना की थी? तो इन्होंने किया था दोस्तों बद्रीनाथ, श्रृंगेरी, पुरी और द्वारिका में। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। बद्रीनाथ, श्रृंगेरी, पुरी और द्वारिका में शंकराचार्य ने चार पीठों की स्थापना करी है। आप इसको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से दाय भाग का लेखक कौन है? तो दाय भाग के लेखक है दोस्तों जीमूत वाहन। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। विज्ञानेश्वर ने दोस्तों, विज्ञानेश्वर ने किस पुस्तक को लिखा है, आप इसको कमेंट में बताएंगे। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन शंकराचार्य के गुरु थे? तो शंकराचार्य के गुरु थे दोस्तों कौन थे? Govind Yogi. Option number D इसका सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर डी। शंकराचार्य का जन्म दोस्तों केरल में हुआ था। संन्यास ग्रहण करने के बाद शंकराचार्य ने गोविंद भगवत पाद से दीक्षा ली थी। तो गोविंद योगी थे इनके गुरु, आप इनको याद रखेंगे। फिर अगला है, क्षत्रप किसके अधीन प्रांतीय क्षत्रप होते थे? क्षत्रप दोस्तों शकों के अधीन प्रांतीय क्षत्रप होते थे। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, आप इसको याद रखेंगे। शकों के प्रांतीय क्षत्रप को ही क्षत्रप कहा जाता था, गवर्नर को। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस पुस्तक की रचना जैन विद्वान हरिभद्र सूरी के द्वारा की गई थी? तो जैन विद्वान हरिभद्र सूरी के द्वारा दोस्तों लिखा गया था समरादित्य कथा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर है। हरिभरत सूरी दोस्तों श्वेतांबर संप्रदाय के आचार्य थे, इन्होंने समरादित्य कथा लिखी है। फिर अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा कालीन स्थल आलमगीरपुर किस राज्य में स्थित है? तो यह स्थित है दोस्तों उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है। आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में स्थित है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से नाट्यशास्त्र के रचयिता कौन थे? तो नाट्यशास्त्र के रचयिता थे दोस्तों भरत। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर है, आप इनको याद रखेंगे। बढ़ते हैं आगे।
फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इकसठ, ब्रिटिश सेना में सेवारत भारतीय सैनिकों का पहला विद्रोह कहाँ हुआ था? ऑप्शन में दिया है बंगाल, मेरठ, बेलूर और अवध। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है बेलूर। ब्रिटिश सेना में कार्यरत भारतीय सैनिकों का प्रथम विद्रोह तमिलनाडु के बेलूर में हुआ था। यहाँ यहाँ पर माथे पर तिलक लगाने और पगड़ी बांधने पर ब्रिटिश सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया था, उसी के विरोध में यह विद्रोह हुआ था। फिर अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गज हस्त मुद्रा संबंधित है इनमें से किससे? ऑप्शन में दिया है शिव से, विष्णु से, बुद्ध से या गणेश से। तो इसका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर पहला इसका सही उत्तर है दोस्तों, शिव से। गज हस्त मुद्रा दोस्तों शिव से संबंधित एक योग की मुद्रा है। बुद्ध से संबंधित मुद्राएं हैं, पहला अभय मुद्रा, दूसरा धर्मचक्र प्रवर्तन मुद्रा और तीसरा है भूमि स्पर्श मुद्रा। गज हस्त मुद्रा दोस्तों शिव से संबंधित है, आप इसको याद रखेंगे। इसी क्वेश्चन के साथ हमारी यह वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। अब हम मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।